यदि तुम मेरे प्रती निष्ठावान होते तो तुम्हें ये कश्ट नहीं होता परन्तु तुम्हें तो मुझसे अपने भाई से अधिक वो वो मरकट प्रिये है मुझे आस्चर्य होता है सुग्रीव कि तुम मेरे मुझ महानतम वाली के भाई होकर इतने भीरू इतने भावुक हो तुम शक्ति के प्रती तुम्हारा कोई अकर्शन ही नहीं देखो मुझे बरपूर शक्ति का भंडार है मुझमें और तुम येक दूसरों के प्रेम के प्रती ही आश्रित हो तुम मैं अपनों का प्रेम पाकर स्वयम को धन्य मानता हूं वाली भाईया मुझे जीवन में इससे अधिक कुछ चाहिए ही नहीं मैं आप से भी अपने लिए प्रेम की ही आकांशा रखता हूं भाईया क्या प्रेम निरर्थक है ये शबद मेरे लिए हां पर यदी तुम अपने मित्रससने करते हो तो हाओ इस प्रसाद को प्राप्त करके रक्षा करो अपने मित्र की देवी मां का प्रसाद मेरे कुछत का जीवन लौटास्टा है कि यदि वो प्राप नहीं हुआ तो मैं क्या करूँगी आओ सुग्रीव बचा लो इस प्रसाद को रक्षा करो अपने मित्र उस मरकट की महा देव अंचना अभी तक देवी माता का प्रसाद लेकर नहीं है मंत्री जी आप शेखरी राजवैद को बलाईए तब तक मैं हनुमान को राजमेल के कक्ष में लेकर जाता हूँ जी महाराज माँ वो प्रसाद कहा गया यदि मेरी भक्ती सच्ची है मेरा व्रत सच्चा है तो वो प्रसाद मुझे अवश्य मिलेका कहाँ ढूलनू मैं उसे इस अभागिन मा पर कृपा कीचे तेरी पुत्र को स्वस्त कर दीचे इस मा की पीड़ा दूर कर दीचे मा सुग्रेव शेगरता करो सुग्रेव नहीं नहीं भाया भाया यह क्या कर दियो भाया लेलो प्रसाद अब कैसे बचाओगे तुम इस प्रसाद को सुग्री मेरे शत्रू का मित्र मेरा भाय मुझ मांतम वाली का भी शत्रू है अब होगा तोनो कान प्रसाद के अनश्डोने कार्थ है अनुमान के जीवन पर संकट क्या करूं मैं हे प्रभू हरुमान के जीवन को बचाना बहुत ही अवश्चक है खुछ कीजे प्रभू स्वामी क्या हुआ अन्जना स्वामी स्वामी जो प्रसाद मेरे हनुमान का जीवन बचा सकता उसे मैं खो बैठी हूँ यह क्या खे रही हो तुम यह कैसे हो सकता है प्रसाद राजवबन से ऐसे कैसे खो सकता है मैंने सब और ढूंड लिया कहीं नहीं मिला उसके बिना मेरा जीवित पुत्र का ब्रत मोड़न नहीं हो बाएगा आशर यह मेरी बिना अनुमती के कोई प्रसाद ले जाने का साहस कैसे कर सकता है यह तो पुछ समझ में नहीं आ रहा स्वाम क्या करो कैसे अपने लाल का जीवन बचाओ अब तो मुझे इसके जीवन की अंते माशा भी समाप्त होती दिखाई दे रही है ए प्रभू आप चाहे तो कुछ भी कर सकते हैं हनुमान पर आई हुए संकट को दूर कीजे प्रभू इस प्रसाद को नश्ठ होने से बचाईए ए प्रभू अकस्मात इतनी वायू कैसे चलने लगी वायू देव प्रणाम भायू देव आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपने इस प्रसाद को नश्ठ होने से बचाकर हनुमान के जीवन को आशा दी है मुझे वहां तक पहुचाने के लिए आपका आभार आपको कोठी कोठी नमन अब तक तो मर ही गया होगा वो मरकाट अनुमान मुझ महांतम वाली ने तुझे परास्त कर ही दिया अनुमान के जीवन का अंत होने का अर्थ है कि अब इस श्रिष्टी में कोई विशेश नहीं है जो मुझ महांतम वाली की शक्तियों को चुनाती दे सके स्वर्ग के शस्त्रागार से ये इंद्र कूप लेकर अच्छा ही किया मैंने ये कूप मादेव शिव के प्रला इंकारी शक्ति से निर्मित हुआ है इस से इच्छा अनुसार किसी वी आकार में कूप को उद्पर करके उसमें किसी को भी बंदी बनाय जाकता बाली इंद्र कूप को बीना अनुमदी के लाकर तुमने बहुत बड़ा प्राद किया है और उस से भी बड़ा प्राद के उसका दूरुू जयों करके शान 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 देवराज इतना कोप अपने ही अंच पर वाली तुम मेरे अंच हो इसलिए प्रेम बश में तुम्हें स्वर के शस्रागार लेकर गया था किन्तु तुमने मेरे प्रेम का अनुचे दिलाब उठाकर वहात इंद्रकूप को चुरा लिया बस उचा स्वर और मुझ महानतम पर उठी उंगली मुझे किसी की भी अच्छी नहीं लगती हाथ चुरा है मैंने इंद्रकूप मुझे हावा शक्ता थी उसकी बस वाली बस मैं देवराच इंद्र तुम्हें वर्दान दे सकता हूँ तो इंद्रकूप को चुराने के दंडस्वरूब तुम्हें शराब भी दे सकता हूँ वर्दान और श्राब की परिधी से बहुत उपर उठ चुका है वाली अब आपको भी यह समझ लेना चाहिए कि वर्दान प्राप्त करकर सत्य में वाली महांतम बन चुका है अब आपकी शक्तियां भी शीन हो जाएंगी मेरे समझ बाली एंकार ने तुम्हें अंधा कर दिया है नित्र तो आपके नहीं देख पा रहे हैं यदि मैं चाहूँ तो स्वर्ग से भी आपका सिंगासन चेंग सकता हूँ परंतु मैं ऐसा नहीं करूँगा उपकार किया है आपने मुझ पर मेरा शत्रू था हनुमान जिससे मेरे जीवन को संकट था परंतु अब तक तो उसका भी अंत हो चुका होगा इसे तो ग्यात ही नहीं है कि हनुमान का जीवन बच गया है अच्छा है अन्याथा फिर नजाने ये क्या अनर्थ करने चल देता किन्तो तब तक मुझे इस समास्या का कोई न कोई समाधान तो भूण नहीं होगा ये इश्वर ये कैसी बिड़मना है जिस हनुमान ने सदेव सबके जीवन की रक्षा की सबके संकट हरे आज आज सुयम उसका जीवन संकट में है और मैं विवश होके देखने के अतिरिक्त कुछ भी नहीं कर पा रहा हूँ महराज हमारे वित्र को कुछ नहीं हो सकता मुझे पूर्ण विश्वास है वाली के शत्रू कांत तो हो नहीं था यदि ये किसी प्रकार बच भी गया तो वाली इसे जीवित नहीं रहने देगा कुछ नहीं होगा मेरे हनुमान को सुग्रीव पुत्र येली ये महराज शेगर तकी ये महराज महराज सुग्रीव ये तुम्हे क्या हो गया बुत्र ये तुम्हारी देश से रक्त कितना बहरा है मेरे चिंता मत कीछे महराज बहे जाने दीजे इस रक्त को कदाचित भाई के द्वारा किये गए एक पाप दूसरे भाई के रक्त से धुल जाएं ये तुम क्या कह रहे हो सुग्रीव? हाँ महराज इस प्रसाद को वाली भाईया नश्ट करने के लिए ले जा रहे थे मैंने किसी प्रकार वायुदेव की साहिता से इस प्रसाद को नश्ट होने से बचा लिया मेरी चिंता छोड़िये आप सब शेक्रे हनुमान को प्रसाद ग्रहन कराईए और उनके जीवन की रक्षा कीजिये शिगर कीजे मारानी मा शिगर क्या हुआ देवराज यदि आप मुझसे युद्ध के बारे में सोच रहे हैं तो भूल जाएए उसमें आपका ही आहित होगा मुझे ऐसा वर्दान दीजे देवराज जो भी शत्रू मेरे समझ युद्ध की मंसा से आए उसकी आधी शक्ती मुझ में समा जाए उसका आधा बल मुझे प्राप्त हो जाए तास्टू, तास्टू, तास्टू ऐसा प्रतीत होता है देवराज जैसे कुछ मरन आ गया हो आपको पाली, शक्तियां भी अपनी सीमा में अच्छी लगती है जील का जल्बी जब अपना बंद तोड़ देता है तो जील भी सूख जाती है मैं इस पश्च देख रहा हूँ एहिंकार तुम्हें पतन के मार्ग पर ली जा रहा है अब भी वक्त है, संभल जाओ वाली, ये कोई दूस वापन है या सत्य? ये मैं क्या सुन रही हूँ? हनुमान से शत्रुता, वो तुम्हारे लिए छोटे भाई के समानी है बस मा, उसका नाम भी मत लीजिए मेरे समक्ष वाली, तुम मेरे दूस को लजजित कर रहे हैं और केसरी जी का परिवार बित है हमारा मा, महांतम वाली की मात्व कांग्षा भी महान है अडिक पर्वत के समान जिसे ना आंदियां हिला सकती है ना प्रलेंकारी बाड बहा सकती है मैंने अपने पिताश्री को ये बंदीगरे में डाल दिया तो फिर हनुमान और काका केसरी ये तो छोटी मुटी नदिया है मुझ माहान तम पर्वत के लिए तुम भूल रहे हो बाली, छोटी छोटी नदिया ही लिरंतर भाव से बड़े बड़े पर्वतों को धड़ा शाही कर देती है इसलिए इसलिए माह मैंने इन छोटी मोटी नदियों को सुखा दिया सुग्रीव भी ऐसी ही नदी बनते जा रहा था तुग्रीव, तुम कहना क्या चाहते हो वाली वो हनुमान को बचाने का प्रयास कर रहा था फेक दिया मैंने भी उसे सुमेरू की गहरी खाई में जब मैंने अपने पिता श्री और भाई को नहीं छोड़ा तो फिर वो हनुमान वो तो पढ़ाया है मेरे लिए वो मेरे मार्ग का सबसे बड़ा कंटक था हटा दिया मैंने उसे भी अपने मार्ग से और अब तक तो उसका जीवन समाप्त हो गया होगा क्या? तुमने सुग्रीव और हनमान दोनों को? हाँ, हो सकता है कि सुग्रीव आपको मुझ्य महानतम वाली और मेरा विरोध करने वाले उस भीरू सुग्रीव दोनों में से किसी एक को चुनना होगा वाली तुम अधर्म के मार्ग पर चल रहे हो किन्तु मैं धर्म और न्याय के पत को नहीं त्यागू मेरे पुत्र ने भी मेरे साथ आपकवरत रखा कि जीवन की रक्षा करता है हे देवी माता अनुवान को इस घोर संकट से बचाए उसके जीवन की रक्षा कीजिए माता मारुति के मंगल की चिन्ता परिजन पुर्जन चिन्तित माता पाई प्रसाद परम अकुलानी हनुमत को दय गद गदवानी करत प्रार्थना देवी मनावत कर जोरे सुत सुफल सुहावत प्रकट भाई तिर देवी अनुपा हनुमत मंगल भाई एक रोपा कर दो लाई आए झाल झाल कलो मा अदुमा माँ पिता अश्री माँ मुझे शीकर ही जाकर मारहजवाली को सूचित करना होगा कि हनमान सुख्रीप के कारण बच गया झाल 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 मुझे शीकर ही भी बच्रू करना है झाल झाल